नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel Shri Ram GK में। और आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे दोस्तों अजमेर के जो चौहान शासक हुए हैं उनसे संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्नों पर हम चर्चा करेंगे, जो आने वाली सभी प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए महत्वपूर्ण होंगे। तो बिना देर किए दोस्तों चलते हैं आज के प्रश्नों की ओर। प्रश्न नंबर एक है, चौहान वंश का संस्थापक कौन है? वासुदेव, अरुणराज, सोमेश्वर या पृथ्वीराज तृतीय? इनमें से चौहान वंश का संस्थापक कौन है? तो इसका जो सही उत्तर है वो है वासुदेव। वासुदेव चौहान को चौहान वंश राजवंश का संस्थापक माना जाता है। नेक्स्ट है, किस चौहान शासक ने अजमेर को सबसे पहले अपनी राजधानी बनाया था? पृथ्वीराज फर्स्ट, अजयराज, पृथ्वीराज तृतीय या विग्रहराज? इनमें से किसने पहले सबसे पहले अजमेर को अपनी राजधानी बनाई थी? तो इसका जो सही उत्तर है वो है अजयराज। इन्होंने अजमेर को सबसे पहले अपनी राजधानी बनाई थी और अजय मेरू दुर्ग का इन्होंने निर्माण किया था तथा 1113 ईस्वी में इन्होंने अजमेर नगर की स्थापना की थी। अगला प्रश्न है, विख्यात अढ़ाई दिन का झोंपड़ा या तत्कालीन संस्कृत महाविद्यालय का निर्माण किनके द्वारा किया गया था? जो अजमेर में अढ़ाई दिन का झोंपड़ा है, जो पहले संस्कृत महाविद्यालय हुआ करता था, उसका निर्माण किसने करवाया था? जो संस्कृत पाठशाला है उसका निर्माण किसने करवाया था? विग्रहराज चतुर्थ, पृथ्वीराज प्रथम, अरुणराज या अजयराज? इनमें से जो संस्कृत महाविद्यालय है इसका निर्माण किसने करवाया था? तो इसका जो सही उत्तर है वो है विग्रहराज चतुर्थ। और विग्रहराज चतुर्थ को बीसल देव के नाम से भी जाना जाता है। और बीसल देव ने ही बीसलपुर कस्बे की स्थापना की थी, बस कस्बा बसाया था और बीसल सागर एक का निर्माण भी करवाया था वहाँ पर। तो महत्वपूर्ण है। इसके साथ ही बीसल देव खुद कवि भी था जो नाटक लिखता था और इनको इनके जो समकालीन विद्वान हुए इन्होंने इनको कट्टी बांदी की उपाधि दी थी, कट्टी बांधव की उपाधि इनको दी गई थी। प्रश्न आपसे ये है कि जो विग्रहराज चतुर्थ हैं इन्होंने कौन सा नाटक लिखा था? उस नाटक का नाम आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें, जिसकी जो कुछ पंक्तियाँ आज भी जो अढ़ाई दिन का झोपड़ा है अजमेर में उस पर लिखी गई हैं। तो उस नाटक का नाम आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें जो विग्रहराज चतुर्थ ने लिखा था।
नेक्स्ट है ग्यारह सौ इक्यानवे बानवे के तराइन के युद्ध के किस चौहान शासक को आक्रमण आक्रमणकारी शहाबुद्दीन गोरी से लड़ना पड़ा? यानी जो तराइन का युद्ध हुआ था ग्यारह सौ इक्यानवे बानवे में, जो उस समय चौहान शासक कौन था जिसको जो गोरी से लड़ना पड़ा था? तो ये हम सभी जानते हैं कि जो महान शासक हुए हैं चौहानों में पृथ्वीराज तृतीय या पृथ्वीराज चौहान, इन्होंने मोहम्मद गोरी से दो बार युद्ध किया था। तराइन का प्रथम युद्ध और तराइन का द्वितीय युद्ध। तराइन के प्रथम युद्ध में गोरी को हरा देते हैं पृथ्वीराज चौहान, जबकि तराइन के द्वितीय युद्ध में जो पृथ्वीराज चौहान को पराजय का सामना करना पड़ता है। अगला प्रश्न है the early Chauhan dynastic, ये जो किताब का नाम है the early Chauhan dynastic, ये जो राजस्थान के किस प्रमुख इतिहासकार की रचना है? तो ये जो किताब है वो किसने लिखी थी? The early Chauhan dynasties ये राजस्थान के किस इतिहासकार ने लिखी थी? तो ऑप्शन है G N Sharma, G H Ojha, doctor Dasharath Sharma या वी एन रेव। तो इसका जो सही उत्तर है वो है डॉक्टर दशरथ शर्मा। डॉक्टर दशरथ शर्मा ने चौहानों से संबंधित किताब लिखी द अर्ली चौहान डायनेस्टीज। महत्वपूर्ण इतिहासकार हैं इतिहास के लिए ये। नेक्स्ट है तराइन का द्वितीय युद्ध किन के मध्य लड़ा गया था? जो ग्यारह सौ बानवे में तराइन का युद्ध किया गया था वो किन के मध्य में लड़ा गया था? तो हेमू और अकबर, राणा सांगा और बाबर, हमीर देव और अलाउद्दीन के मध्य, और मोहम्मद गोरी और पृथ्वीराज चौहान के मध्य। तो इसका जो सही उत्तर है वो है मोहम्मद गोरी और पृथ्वीराज चौहान के मध्य में तराइन का द्वितीय युद्ध ग्यारह सौ बानवे में लड़ा गया था। नेक्स्ट है गोरी के आक्रमण के समय चालुक्यों को सहायता देने के विरुद्ध पृथ्वीराज तृतीय को परामर्श देने वाला मंत्री कौन था? कदमवास, चंद्रबरदई, वल्लभ या फिर रणमल? तो जो इनका प्रधानमंत्री मंत्री था ये था कदमदास, जिसको कदमदास भी कहा जाता है या कदमवास भी कहा जाता है। नेक्स्ट है किस शासक के राज्यकाल में दिल्ली का जो शिवालिक स्तंभ है वो अभिलेख उत्कीर्ण करवाया था? किस शासक के राज्यकाल में जो दिल्ली शिवालिक स्तंभ है उसका उत्कीर्ण करवाया था? पृथ्वीराज तृतीय, अर्णोराज, विग्रहराज चतुर्थ या पृथ्वीराज तृतीय? तो विग्रहराज चतुर्थ जो बीसलदेव के नाम से भी जाना जाता है, और इन्होंने जो दिल्ली शिवालिक जो स्तंभ है उसका उत्कीर्ण करवाया था इनके समय में। अगला प्रश्न है कवि बांधव की उपाधि किस चौहान शासक को प्राप्त थी? अभी हमने चर्चा की कि जो विग्रहराज चतुर्थ हैं बीसलदेव, इनको कवि बांधव की उपाधि दी गई थी और इनके जो नाटक हैं उस नाटक का नाम आप हमें कमेंट बॉक्स में लिख के बताना है।
नेक्स्ट है, पृथ्वीराज तृतीय और मोहम्मद गोरी के मध्य में कितने युद्ध लड़े गए थे? तो इसकी चर्चा हमने की थी थोड़ी देर पहले, एक ग्यारह सौ इक्यानवे में और दूसरा है जो ग्यारह सौ बानवे में। पहले युद्ध में पृथ्वीराज चौहान की विजय होती है और दूसरे युद्ध में पृथ्वीराज चौहान को पराजय का सामना करना पड़ता है। फिर अगला प्रश्न है, <clears throat> पृथ्वीराज चौहान तृतीय का समकालीन चंदेल शासक कौन था? जो चंदेल शासक था वो कौन था पृथ्वीराज चौहान के समय? तो परमर्दी देव, जयवर्मा, कीर्तिवर्मा, यशोवर्मा। तो जो परमर्दी देव थे ये थे चंदेल शासक, समकालीन थे पृथ्वीराज चौहान के समय में। अगला प्रश्न, राजस्थान का प्रथम चौहान राज्य कौन सा था? अजमेर, रणथंभौर, हाड़ौती या नाडोल? तो जो चौहानों का जो प्रथम राज्य था वो था नाडोल, चौहान का प्रथम राज्य था। अगला प्रश्न है, पृथ्वीराज चौहान की पदवी थी, यानी कि पृथ्वीराज चौहान को कौन सी पदवी दी गई थी? दलपंगुल, हालगुरु, राजगुरु, हिंदूपत। तो जो पृथ्वीराज चौहान है इनको दलपंगुल की उपाधि दी गई थी पदवी, और इसका अर्थ होता है विश्व विजेता। दलपंगुल का मतलब होता है विश्व विजेता। और एक और इनको उपाधि थी, इनका उपनाम था, वो क्या, तो उनको क्या, किस उपनाम से जाना जाता था वो आप कमेंट बॉक्स के रूप में लिखिए। ये राजगुरु और हालगुरु ये महाराणा कुंभा से संबंधित हैं। और ये जो हिंदूपत है ये हिंदूपत मेवाड़ के महाराणा संग्राम सिंह या राणा सांगा को कहा जाता है हिंदूपत। अगला प्रश्न है, चौहान वंश का प्रारंभिक केंद्र कौन सा था? सपादलक्ष, नागदा, नागौर या रणथंभौर? तो जो प्रारंभिक केंद्र था इन्होंने सपादलक्ष जो वर्तमान में सांभर है वहाँ पर इन्होंने प्रारंभिक केंद्र बनाया था। और जो वासुदेव है इनका संस्थापक माना जाता है, वासुदेव चौहान को चौहान वंश का संस्थापक माना जाता है। अगला प्रश्न है, पृथ्वीराज चौहान ने पराजित किया था चंदेल शासकों को, भंडारकों को, चालुक्य वंशी शासकों को या उपरोक्त सभी को? तो इसका जो सही उत्तर है वो है उपरोक्त सभी। तो ये तो कुछ महत्वपूर्ण प्रश्न थे। एक प्रश्न आपसे और है कि पृथ्वीराज चौहान के समय में जो कन्नौज का शासक था वो कौन था? कन्नौज का शासक कौन था? इनके जो समकालीन कन्नौज का शासक था उसका नाम आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें और वीडियो कैसा लगा आप लाइक ज़रूर कर दें और कमेंट में लिखकर आप बताएँ। तो आशा करता हूँ आपको वीडियो पसंद आया होगा। मिलते हैं एक नए वीडियो में, तब तक जय हिंद, जय भारत।